हलो फ्रेंट्स वेलकल वान यूट्यूब चैनल दा मोबाल सरी ओपो ने रेनो स्रीज के अंदर एक मॉडल लॉंच किया है रेनो 8T और वो भी अंदर 30K तो इसके अंदर एक आप्शन दिया गया है कि आप अपने मोबाल में बैक कैमरे से जो पिक्चर कैप्चर करेंगे वो 108 मेगा पिक्सल का कैमरा होगा लेकिन इस 108 मेगा पिक्सल को आपको अक्टिवेट करना पड़ता है वो कैसे होगा उसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है आपको normal जो camera है वो 108 megapixel नहीं मिलेगा लेकिन उसे activate कर लेगे तो आपको 108 megapixel की picture quality ज़रूर मिलेगी activate करने के लिए क्या operation करना होगा वो आपको next part में मिलेगे तो चलते हैं mobile screen की side और जानते हैं कि 108 megapixel का जो camera है उसे कितनी clarity मिल सकती है और कहां से आप उसे activate कर सकते हैं back camera 108 megapixel को use करने के लिए आपको सबसे पहले camera icon पर tap करना है उसके बाद में यहाँ पर जो three dot दिये हुए है इस पर आपको tap करना है tap करने की बाद में आप यहाँ पर जो high का option आ रहा है इस high पर आप जब tap करेंगे तो यहाँ पर आपको show करेगा high rise 108 megapixel लेकिंगे इसकी कुछ condition है सबसे पहले मैं आप इसकी positive point बताना चाहूंगा कि इस बार 108 megapixel के साथ में आप AI भी use कर सकते हैं जो AI enhancement है उसे भी use कर सकते हैं आप retouching यानि कि आपका जो beautification है beautification level को भी use कर सकते हैं filter है कोई भी filter आप इस्तमाल करेगा 108 megapixel पर ही इस्तमाल होगा लेकिन दो condition ऐसी हैं जिनमे 108 megapixel नहीं कर सकते आप 108 megapixel के अंदर zoom का option देखने के लिए आपको नहीं मिलेगा कि आप zoom नहीं कर सकते हैं या फिर जो standard rate है 4 is to 3 जो screen size है यदि आपको उसे change कर देते हैं full कर देते हैं या 16 is to 9 कर देते हैं जैसे मैंने 16 is to 9 किया तो automatically यह 64 megapixel पर convert हो गया है देखेगा यहां से high से low पर आ गया है तो इस तरीके से आप 108 megapixel के camera को use कर सकते हैं तो friend आपको पता चल गया है कि इसका जो main camera है वो 108 megapixel है लेकिन उसे activate करना पड़ता है by the fall जो camera आपको मिलेगा वो 16 megapixel मिलेगा उसे activate करेंगे high rise पे तब आपको 108 megapixel की picture quality मिलेगी और उसमें क्या-क्या condition है वो भी मैंने आपको बता दिये तो कैसी लगी ये वीडियो प्लीज comment box में जरूर बताएगा ऐसी देर सारी informative वीडियो पहले जानने के लिए चैनल को subscribe करें और bell icon को press करना ना बोले Thank you so much, have a nice day झाल